अब और और मजेदार बात सुनिए, 27 मार्च को, 27 मार्च को इस व्यक्ति का बयान लिया गया। याद रखिएगा, 10 बार में इसको संजय सिंह का नाम याद नहीं आया, विवेक त्यागी का भी नाम याद नहीं आया, अजीत त्यागी और सर्वेश मिश्रा का भी नाम 10 बार की पूछताछ में याद नहीं आया, हमारे किसी सहयोगी का नाम याद नहीं आया, मेरा नाम याद नहीं आया, मेरे साथ ये मनीष सिसोदिया से मिलने गया था ये बात ये बात भी याद नहीं आई। 10 बार इससे पूछताछ हुई। मैंने सारी तारीख बता दी और ये पूरा पुथन्ना आपको दे दूंगा। पूछा जाता है कि भाई दिनेश अरोड़ा जो व्यक्ति है, 9 अप्रैल को उससे पूछा जाता है कि क्या कोई आपकी मीटिंग हुई थी संजय सिंह और मनीष सिसोदिया के साथ? तो वो दिनेश अरोड़ा कह रहा है नो नेवर। इससे पूछ रहे हैं कि have you ever met have you ever met Manish Sisodia at his residence with Amit Arora? ये 9 अप्रैल को पूछा जा रहा है, 27 को अमित अरोड़ा का बयान है और 9 अप्रैल को इनसे पूछा जा रहा है कि have you ever met Manish Sisodia at his residence with Amit Arora? ये दिनेश अरोड़ा से पूछा गया 9 अप्रैल को, तो वो कह रहा है नो नेवर। ये भी इसी बयान में लिखा हुआ है। तो मैं तो कह रहा हूं कि इस देश के न्यायालय को अब इस बात का संज्ञान लेना चाहिए कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के इशारे पर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इशारे पर ईडी नाच रही है, किस तरीके से मुझे फर्जी फंसाने के लिए बेचैन और बेताब है। ऐसी घटनाओं का जिक्र इस चार्जशीट में किया जा रहा है जिसका लीकर पॉलिसी से कोई लेना देना नहीं। ऐसे एमयू का जिक्र किया जा रहा है जिसका कोई लीकर पॉलिसी से लेना देना नहीं, और जो व्यक्ति बयान दे रहा है वही व्यक्ति कह रहा है कि नहीं ये पॉलिसी नहीं आई जिसको लेकर एमयू साइन हुआ था। घटना कब की बता रहा है? जून 2020 की। और कब बता रहा है? 10 बार की पूछताछ में नहीं बताया, 11वीं बार की पूछताछ में मेरा नाम ले रहा है। ये इन्वेस्टिगेशन चल रही है। तो मोदी जी, मैं आपकी तड़प को, आपकी बेचैनी को समझ सकता हूं। आप मुझे जेल में डालना चाहते हैं, आप बहुत बेचैन हैं, आप तड़प रहे हैं, लेकिन आपकी तड़प पे मुझे तरस आ रहा है। आप एक फोन कीजिए मुझे कि संजय सिंह तुम्हारे खिलाफ सारी जांच करा ली, कुछ नहीं मिला, बट मोदी की इच्छा है तुम जेल चले जाओ। मैं चला जाऊंगा जेल, डाल दो मुझे जेल में, शौक से चला जाऊंगा, लेकिन ये गंदी हरकत मत करो। पूरे देश के सामने आपका सच उजागर हो रहा है। जो व्यक्ति फर्जी स्टिंग करवा के अपनी स्टिंग जारी करवाता है, उस पर बीजेपी वाले प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। 10 बार की पूछताछ में उसको संजय सिंह का नाम याद नहीं आता, उसके बाद उसके उससे मेरे खिलाफ बयान लेते हो, मेरे सहयोगियों के यहां छापेमारी करते हो, ऐसी बातें वो लिख रहा है जिसका लीकर पॉलिसी से कोई लेना देना नहीं। क्यों ये सब कर रहे हो? क्या हासिल हो जाएगा?